Chandrayaan 3 के ऊपर जो Moon Drill है वो तो इंटरेस्टिंग है ही, पर उससे ज़्यादा इंटरेस्टिंग है ये बहुत hi tech and modern moon quake sensor, जो अर्थक्वेक मतलब moon quake sensor. सबसे पहले ड्रिल के बारे में बात करते हैं। इसका नाम है चास्टे, C H A S T E, यानी Chandra surface thermophysical experiment. चास्टे जो है वो पीछे लगा है लैंडर के। अगर आप देखो एक स्टिक जैसा चीज है लैंडर के पीछे। लैंड होने के बाद रोवर वगैरह निकलने के बाद ये स्विंग करेगा और स्लोली नीचे आएगा, और नीचे आने के बाद वो अपना जो ड्रिल या पेनिट्रेटर कह लो वो डिप्लॉय करके सॉइल के अंदर घुस जाएगा। और वो करीब 10 सेंटीमीटर अंदर जाने के लिए रेटेड है। पर आप, आप सोच रहे होंगे कि क्यों, सवाल अच्छा है, समझाता हूँ क्यों। देखो इस प्रोब के ऊपर टेम्परेचर सेंसर्स है जो मेजर कर सकते हैं कि सॉइल की, सॉइल का जो हीट है वो कितना है फिलहाल, जो कितना गर्म है सॉइल। हमें पता चल सकता है कि जैसे सन का एंगल चेंज हो रहा है, क्या सॉइल का जो गर्मी है वो भी चेंज हो रही है। और यही नहीं, उसके अंदर खुद का हीटर यूनिट भी है जो खुद सॉइल को गर्म कर सकता है। सॉइल यानी टेक्निकली रेगोलिथ, जो लूनार सॉइल जिसे कहते हैं, जो चाँद का मिट्टी है उसे रेगोलिथ कहते हैं। रेगोलिथ को गर्म करेगा एंड then stop करेगा एंड then वो मेजर करेगा कि कितने जल्दी अपनी गर्मी लूज कर रहा है या गेन कर रहा है, जो भी है। बट then again क्यों? देखो ये जो चाँद के जो थर्मोफिजिकल प्रॉपर्टीज है रेगोलिथ के, वो हमें काइंड ऑफ इनकम्प्लीट स्टोरी है कि वो कैसे हीट एब्जॉर्ब करते हैं, कहाँ कितना एब्जॉर्ब होता है, कहाँ कम एब्जॉर्ब होता है। थियोरेटिकल मॉडल्स काफी सारे हैं बताने के लिए कि कैसे काम करते हैं। रिसेंटली इवन कुछ महीनों पहले isro ने खुद ही पेपर पब्लिश किया मॉडल, एक नए मॉडल का, जो डिक्टेट करेगा कि कैसे या प्रिडिक्ट करेगा कि कैसे कहाँ हीट प्रॉपर्टीज क्या है रेगोलिथ के। उस पेपर में यह भी डिस्कस होता है कि कैसे कुछ फ्यू सेंटीमीटर्स ऊपर का जो सॉइल है वो बहुत लूज सॉइल है, ज्यादा डेंस नहीं है, और थियराइज करते हैं कि उसकी वजह से हीट नीचे तक ज्यादा पहुँचते नहीं क्योंकि ऊपर का एक पोर कंडक्टर है और थोड़ा डीप जाओगे तो ज्यादा डेंस है। बट अगेन ये सब थियोरेटिकल है, राइट। असली जो चलेगा वो इन सिटू मेजरमेंट से ही होगा। इन सिटू मतलब क्या? इन सिटू मतलब वहाँ जाके मेजर करना। उसका अपोजिट हुआ रिमोट सेंसिंग। अब टू बी क्लियर, चास्टे कोई फर्स्ट इन द वर्ल्ड है नहीं थर्मल प्रोब के साथ। अपोलो मिशंस, अपोलो 15, 17 ये सब कैरी कर चुके हैं और उनका बहुत ज्यादा बड़ा रेंज था, 1.3 मीटर तक 17 पे डीप जा सकते थे। पर वो सब मिशन इक्वेटोरियल थे, राइट। चास्टे की वजह से हमें अपॉर्चुनिटी मिल, अपॉर्चुनिटी मिलती है ये जो साउथ पोलर रीजन है उसका थर्मल प्रोफाइल एग्जामिन करने का, और ये भी चेक करने का कि ये सब जो मॉडल्स है बाहर वो मैच करते कि नहीं इसके साथ। तो काफी कूल है चास्टे। अभी आते हैं हमारे मून क्विक्स के sensor के ऊपर। इस पेलोड का नाम है इल्सा, मतलब instrument for lunar seismic activity. अब ये नाम से ही पता चल गया होगा, पर ये जो है आपको दिखेगा अगर आपने लैंडर का फ्रंट साइड देखा है विक्रम का, तो ये जो गोल्डन बॉक्स है देखो, उस गोल्डन बॉक्स का ये रैंप टू फोल्ड है, राइट। उस गोल्डन बॉक्स के पीछे इसे छुपाया गया है, ठीक है। और एक और इंटरेस्टिंग चीज है कि जैसे ही रोवर वगैरह निकलेगा ये स्लोली रोप्स की हेल्प से नीचे आके ड्रॉप होगा। रोप्स इसलिए इंपॉर्टेंट है ताकि वो एक इंडिपेंडेंट सिस्टम रहे रेगोलिथ के ऊपर, उसे कोई लैंडर का कोई वायर या कोई स्ट्रेन वगैरह डिस्टर्ब ना करे तो वो लूजली रेस्ट करेगा नीचे सरफेस पे और फिर ऑफकोर्स मून क्वेक्स और साइज्मिक एक्टिविटी डिटेक्ट करेगा। बट कैसे कैसे करेगा डिटेक्ट? इल्सा का जो साइज्मोमीटर है, वो बना है मेम्स बेस्ड टेक्नोलॉजी से। अब में से काफ़ी लोग जानते रहेंगे मेम्स बट स्टिल मेम्स का full form micro electro mechanical systems basically बहुत छोटे मैकेनिकल सिस्टम्स जो मूव हो राइट जब ऐसे छोटे छोटे आप चीज़ें मूव करोगे तो उन, उन अलग अलग पार्ट्स का डिस्टेंस चेंज होगा एंड then उसका कैपेसिटेंस चेंज होगा और फिर आप बता सकते हो कि आपका करंट sensor रीडिंग क्या है। हमारे फोन्स में जो जायरोस एक्सेलरोमीटर्स होते हैं जिससे आप गेम वगैरह खेलते हो, वो सब ऐसे ही मेम्स बेस्ड है, बहुत छोटे। अगर आपको और भी डीप जानना है मेम्स बेस्ड टेक के ऊपर तो ब्रेकिंग टैप्स करके एक यूट्यूबर है, उसने इसके बड़े थ्री डी प्रिंटेड वर्जन बना के डेमोन्स्ट्रेट किया, आप ज़रूर देखो। इन जनरल वो चैनल काफ़ी कूल है। इस केस में अगर आप ये मेम्स का जो लेआउट देखो तो बीच में एक मास है, जो ऑफकोर्स डिक्टेट करेगा कि कितने जल्दी वो मूव हो गया, किस स्पीड से मूव होगा। वो कुछ ऐसे दिखता है, ये जो सर्किट है, वो उनका एक सेट का ऐसे दिखता है। अगर आप अटेंशन पे कर रहे हो तो आप देखोगे कि दो मेम्स बेस्ड सेंसर्स है यहाँ पे, दिख रहे हैं बोर्ड पे। वो इसलिए क्योंकि एक जो है वो कोर्स मेम्स बेस्ड sensor है और एक है फाइन। कोर्स मतलब वो बड़े बड़े डिटेक्शन ही कर सकता है और फाइन वाला जो है फाइन मेजरमेंट्स करेगा साइज्मिक एक्टिविटी में। कोर्स वाला जो है वो 0.5 जी तक के फोर्सेस डिटेक्ट कर सकता है और फाइन वाला 1.5 मिली जीज, जी मतलब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। ऐसे जो है एक सेट में दो है, राइट, कोर्स और फाइन। वैसे टोटल थ्री सेट्स है थ्री एक्सिस के लिए, X axis, Y axis, Z axis के लिए। ये पूरा यूनिट सील्ड है नाइट्रोजन के साथ। एंड ऑल्दो मेरे को ये इलेक्ट्रॉनिक्स में पॉइंट आउट करने नहीं मिल रहा है, but at least fine range MEMS के लिए उन्होंने एक टिल्टिंग करेक्शन sensor डाला है। मतलब देखो, जब वो नीचे ड्रॉप करेंगे, ज़रूरी नहीं है कि नीचे का रेगोलिथ फ्लैट हो, राइट, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा भी हो सकता है। तो इंपॉर्टेंट है कि वो खुद को करेक्ट कर पाए। आप कितने डिग्री तक करेक्ट मैं श्योर नहीं हो, बट वो थोड़ा बहुत ओरिएंटेशन करेक्ट कर सकते हैं मेम सेंसर्स के। उसके अंदर एक हीटर भी है ताकि उसे हमेशा ऑपरेशनल रेंज में रखे। तो ये थे दो एक्सपेरिमेंट्स, चास्टे और इल्सा। Thank you देखने के लिए।